इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Tiomate Transhaler को क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर यानी कि फेफड़ों को वायु का फ्लो ब्लॉक होना के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह वायुमार्ग की मांसपेशियों को रिलैक्स करने में मदद करता है और सांस लेना आसान बनाता है। यह खांसी, घरघराहट और सांस लेने में कठिनाई से राहत देता है। आपका डॉक्टर आपको बताएगा कि आपको अपने इन्हेलर का इस्तेमाल कितनी बार करने की ज़रूरत है। इस दवा का असर कुछ दिनों के बाद नोटिस किया जा सकता है, लेकिन कुछ हफ्तों के बाद ही यह अपने अधिकतम तक पहुंचेगा। इस दवा को असरदार होने के लिए इसे नियमित रूप से लिया जाना चाहिए, इसलिए आप इसे लेते रहें चाहे आपको कोई लक्षण न हो। इसका मतलब है कि दवा का असर हो रहा है। अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका सीओपीडी और भी खराब हो सकता है। इस दवा से लाभ प्राप्त करने के लिए आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि आप अपनी इन्हेलर तकनीक सही रखें, अन्यथा यह भी काम नहीं करता है। सबसे सामान्य साइड इफेक्ट मिचली आना, डायरिया यानी कि दस्त, मुंह में सूखापन, उल्टी, चक्कर आना, नासोफेरेंजाइटिस यानी कि नाक और गले में सूजन और नींद न आना है। अगर आपको ये हो जाए तो इसे लेना बंद न करें, बल्कि अपने डॉक्टर से बात करें। आप इनमें से कुछ लक्षणों की अपने मुंह और गले को पानी से कुल्ला और गरारा करके या अपने इन्हेलर का उपयोग करने के बाद अपने दांतों को ब्रश करके रोकथाम सकते हैं। दूसरे दुर्लभ साइड इफेक्ट हैं जो गंभीर हो सकते हैं। अगर आप उनके बारे में चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने की योजना बना रहे हैं या स्तनपान करा रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।